अध्यक्षात्मक व्यवस्था, अध्यक्षात्मक सरकार और संसदीय व्यवस्था या संसदीय सरकार, इन दोनों के बीच के अंतर को कुछ हम और इस तरीके से समझने की कोशिश करें। अध्यक्षात्मक सरकार का अर्थ किस मायने में संसदीय सरकार से तो अलग है। जब संसदात्मक शासन प्रणाली की बात करते हैं तो वह ठीक अध्यक्षात्मक प्रणाली के विपरीत है, उल्टा है। अध्यक्षात्मक प्रणाली में शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत पर आधारित माना जाता है। इसमें व्यवस्थापिका, कार्यपालिका एक दूसरे से बिल्कुल पृथक और एक दूसरे से स्वतंत्र रहते हैं, अलग रहते हैं। यानी सरकार के दो जो अंग हैं, व्यवस्थापिका और कार्यपालिका, इनके बीच में कुछ ऐसा गहन संबंध नहीं देखा जाता जैसा कि मैंने पूर्व में आपको बताया है, खासकर भारत के परिप्रेक्ष्य में। इसमें कार्यपालिका की सभी शक्तियां केवल एक व्यक्ति पर आधारित रहती हैं, केवल एक केंद्राध्यक्ष पर, राज्याध्यक्ष पर निहित रहती हैं, अर्थात राष्ट्रपति पर ही निहित रहती हैं। किसी तरह के विभाजन की इसमें गुंजाइश नहीं रहती। व्यवस्थापिका से अलग होने के कारण कार्यपालिका पर व्यवस्थापिका का जो नियंत्रण है वह बना रहता है। कार्यपालिका यानी मंत्रीगण व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी भी नहीं रहता, बल्कि मंत्री गण जो हैं वे कार्यपालिका या राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं, क्योंकि मंत्रियों की नियुक्ति कार्यपालिका के प्रधान के द्वारा तो की जाती है। अध्यक्षात्मक व्यवस्था एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें पूरा जो सिस्टम है वो एक धुरी के चारों ओर रहता है, और इसलिए जो शासनाध्यक्ष है वो नाम मात्र का नहीं रहता, वो वास्तव में कार्यपालिका का प्रधान रहता है। वास्तविक प्रधान शासनाध्यक्ष, कार्यपालिका का वास्तविक मुखिया शासनाध्यक्ष। इसलिए पृथक्करण वाली बात कार्यपालिका और विधायिका के इसके पृथक्करण की बात नहीं रहती। राष्ट्रपति अपनी शक्तियों के लिए व्यवस्थापिका के विश्वास पर निर्भर नहीं होता और अपनी राजनीतिक नीतियों के लिए भी वो व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी भी नहीं होता। तो आप देख सकते हैं कि व्यवस्थापिका और राष्ट्रपति के संबंधों में कुछ ऐसा जोड़ नहीं है जिसमें राष्ट्रपति व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी हो जाए, उसके प्रति जिम्मेदार हो जाए। यदि अमेरिका की बात करें तो वहाँ पे अध्यक्षीय शासन है, वहाँ राष्ट्रपति या कार्यकाल या कार्यपालिका का जो अध्यक्ष है उसका कार्यकाल चार वर्ष का होता है। चार वर्ष के लिए वह चुना जाता है और व्यवस्थापिका राष्ट्रपति को चार वर्ष से पहले सामान्य स्थितियों में नहीं हटा सकता। मैं सामान्य स्थितियों की बात कर रहा हूँ, चार वर्ष से पहले वो उसे नहीं हटा सकता। इसी प्रकार राष्ट्रपति भी व्यवस्थापिका को समय से पहले भंग करा के चुनाव नहीं करा सकता, जबकि संसदीय संसदात्मक व्यवस्था में स्थिति दूसरी है, जिसका हम आगे जिक्र करेंगे। पर आप ये समझ लें कि दोनों ही एक दूसरे पर किसी भी तरह का हावी होने का प्रयास नहीं कर सकते, भंग करने का या पद से हटाने का। अमेरिका के अलावा जिन देशों में ये प्रणाली है उसमें मैंने जैसा बताया ब्राज़ील, दक्षिण कोरिया, लैटिन अमेरिका, श्रीलंका आदि उल्लेखनीय है। यद्यपि श्रीलंका का संविधान बारंबार बदलता रहा है, पर मूल संविधान के मूल में वहाँ यही अध्यक्षीय व्यवस्था का प्रावधान है। तो फिर अध्यक्षीय अध्यक्षात्मक सरकार की परिभाषा क्या होगी? गैटिल, अध्यक्षात्मक सरकार एक ऐसी शासन प्रणाली जिसमें कार्यपालिका का अध्यक्ष अपने कार्यकाल और अपने कार्यों की दृष्टि से विधानमंडल के नियंत्रण से मुक्त है, स्वतंत्र है। अपने कार्यकाल के और कार्यपालिका के अध्यक्ष के नाते अपने कार्यों के लिए भी वो विधानमंडल से किसी भी तरह का उस पर नियंत्रण नहीं है। यदि हम इसके लक्षणों की बात करें, अध्यक्षात्मक सरकार की विशेषताएँ या लक्षण, तो सबसे पहला तो है कि कार्यपालिका और व्यवस्थापिका के पृथक्करण को लेकर हम देख सकते हैं, दोनों बिल्कुल पृथक। दूसरा, नाम मात्र की और वास्तविक कार्यपालिका अलग-अलग नहीं है। यहाँ पे ऐसा कोई शब्द नहीं है कि नाम मात्र का वह राष्ट्रपति है। जैसे भारत के संदर्भ में मैंने पूर्व में बार-बार कहा कि भारत का राष्ट्रपति नाम मात्र का है, यहाँ ऐसा नहीं है। नाम मात्र की और वास्तविक कार्यपालिका का अलग-अलग अस्तित्व नहीं। तीसरी विशेषता जो इस तरह की शासन व्यवस्था की है वह है राष्ट्रपति व्यवस्थापिका के प्रति जिम्मेदार नहीं है।
चौथी व्यवस्था, न्यायपालिका सर्वोपरि है। न्यायपालिका सर्वोच्च न्यायालय सर्वोपरि और राष्ट्रपति की अपनी मंत्रिपरिषद होती है। ये मंत्रिपरिषद जो है राष्ट्रपति की, ये बहुत क्वालिफाइड, बहुत योग्यता से पैक्ड लोगों की होती है। कार्यपालिका के कार्यकाल की अवधि भी बड़ी निश्चित है, चार वर्ष। अगली विशेषता है इसमें अवरोध और संतुलन का सिद्धांत। अवरोध और संतुलन का सिद्धांत, इसका तात्पर्य यह है चेक एंड बैलेंस। कैसे एक दूसरे को चेक करते हैं और साथ ही साथ बैलेंस करते हैं, ये सिद्धांत पर आधारित है। मंत्रिमंडल की राजनीतिक एकरूपता आवश्यक नहीं। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि अध्यक्षात्मक प्रणाली की ये कुछ विशेषताएँ हैं और आप देखेंगे कि इनमें से अधिकतर विशेषताएँ संसदात्मक प्रणाली की विशेषताओं से काफ़ी कुछ हटकर हैं। अब यदि अध्यक्षात्मक सरकार के गुणों की बात करें कि पॉजिटिव्स क्या हैं, क्यों अध्यक्षात्मक सरकार कई मायनों में बेहतर है, या क्यों अमेरिका जैसे देशों ने अध्यक्षात्मक सरकार की व्यवस्था का प्रावधान अपने संविधान में किया है। कुछ अच्छी बातें जो हैं उस पर हम थोड़ा सरसरी नज़र डालें। पहला, कार्यपालिका या सरकार बड़ी स्थायी रहती है और सुदृढ़ रहती है। किसी कारणों से यदि राष्ट्रपति अपने पद पर नहीं है, चाहे स्वास्थ्य के कारण उन्होंने इस्तीफा दिया हो या मृत्यु हो गई कार्यकाल पूर्ण होने के बाद, कार्यकाल पूर्ण होने से पहले, तो उपराष्ट्रपति स्वयमेव अपने आप राष्ट्रपति बन जाता है और इस प्रकार एक स्थायी नीति बनी रहती है, एक स्थायित्व बना रहता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि अध्यक्षात्मक सरकार का एक बहुत बड़ा गुण है उसका स्थायी होना, निरंतरता उसमें बनी रहती है, सुदृढ़ता बनी रहती है और इससे किसी भी देश की अर्थव्यवस्था को, राजनीतिक व्यवस्था को एक बड़ी मजबूती मिलती है। स्थायित्व मिलना एक बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है किसी देश की राजनीतिक व्यवस्था के लिए। दूसरा, अध्यक्षीय व्यवस्था में ये देखा गया है, महसूस किया गया है कि प्रशासन में कुशलता रहती है। चुस्त दुरुस्त प्रशासन सभी अध्यक्षीय प्रणाली वाले देशों में देखा जाता है। इसके कई कारण हो सकते हैं। आपको केवल ये ख्याल रखना है कि संसदीय प्रणाली की तुलना में जो प्रशासन की कुशलता अध्यक्षीय प्रणाली में देखी जाती है वो बेहतर है।
तीसरी अच्छी बात, अच्छा गुण अध्यक्षीय प्रणाली का है युद्ध और राष्ट्रीय विपत्ति के समय त्वरित गति से कार्य करने की, निर्णय लेने की और कार्रवाई करने की क्षमता अध्यक्षीय प्रणाली में देखी गई है। संसदीय प्रणाली में विलंब एक सामान्य बात मानी जाती है। संसदीय प्रणाली में निर्णयों को लेने में समय लगता है, लेकिन अध्यक्षीय प्रणाली में युद्ध की स्थिति में, विपत्ति की स्थिति में, आपदा की स्थिति में बड़ी त्वरित गति से कार्य होता है और कार्यों को अंजाम दिया जाता है। इसके अतिरिक्त अगली विशेषता, अगला गुण वह है गंदी राजनीति से मुक्ति, खासकर दलगत राजनीति, जहां विभिन्न दल अपनी अपनी खिचड़ी पकाकर संसदीय व्यवस्था में जोड़ तोड़, साम दाम दंड भेद में लगे रहते हैं और उसके लिए कई मूल्यों को त्यागने में भी नहीं हिचकते। वहाँ अध्यक्षीय प्रणाली की अच्छाई यह है, उसका गुण यह है कि यहाँ पर हम पाते हैं कि दूषित दलबंदी से राजनीति जो है वो मुक्त है। ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है, खासकर आज के परिप्रेक्ष्य में, भारत के परिप्रेक्ष्य में यदि आप देखें तो संसदीय प्रणाली के कारण आप पाते होंगे रोज की जो राजनीति है वो किस हद तक गिरी है और गिरती जा रही है। इसके पीछे हम संसदीय प्रणाली की उन बुराइयों को देखते हैं जो अध्यक्षीय प्रणाली में नहीं मिलेगी। तो इस प्रकार दूषित दलबंदी की राजनीति से मुक्त रहती है अध्यक्षीय प्रणाली। अगला गुण है शक्ति पृथक्करण के सिद्धांत पर आधारित होने के कारण ये बलवती रहती है। ये अध्यक्षीय प्रणाली में हम पाएंगे शक्ति पृथक्करण का जो सिद्धांत है वह बहुत कुशलता से यहाँ काम करता है। राष्ट्रीय एकता, अध्यक्षीय प्रणाली एक व्यक्ति पर केंद्रित है और वह भी राष्ट्र कार्यपालिका और व्यवस्थापिका इसका एक मुखिया है। तो परिणाम यह होता है कि वह एक राष्ट्रीय एकता का प्रतीक चिन्ह बन जाता है। राष्ट्रीय एकता के लिए ये एक बहुत ज़रूरी, बहुत ज़रूरी पैमाना है जिसमें देखा जा सकता है कि अध्यक्षीय प्रणाली में एकता, देश की एकता, अखंडता ज़्यादा मजबूत रहती है।
अगली विशेषता है कि ये जो अध्यक्षीय प्रणाली है, ये बहुदलीय प्रणाली वाले देशों के लिए उतनी उचित नहीं है। योग्य, अनुभवी और विशेषज्ञों की सेवाएँ इसमें ली जाती हैं। जैसा मैंने कहा कि राष्ट्रपति का जो मंत्री दल होता है, राष्ट्रपति जो अपने मंत्री बनाता है, वे लोग मात्र केवल राजनीति में ही डूबे हुए नहीं रहते, उनकी पृष्ठभूमि पूर्ण राजनीति नहीं रहती, वे लोग विशेषज्ञ रहते हैं, वे लोग अनुभवी रहते हैं अपने अपने क्षेत्रों में, वे लोग योग्य रहते हैं और इसलिए ऐसे मंत्रिपरिषद से बेहतर परिणाम की अपेक्षा रहती है। टेक्नोक्रेट्स रहते हैं, सक्सेसफुल बिजनेसमैन रहते हैं, सक्सेसफुल सोशल वर्कर्स रहते हैं, आदि आदि। तो ये आप देखेंगे अध्यक्षीय प्रणाली के जो राष्ट्रपति के तहत कार्य करने वाला जो मंत्रिमंडल होता है, या हम उसे बोले मंत्रिपरिषद, उसमें अधिकतर लोग आप पाएँगे योग्य हैं, तकनीकी दृष्टि से मजबूत हैं, विशेषज्ञ हैं और अनुभवी हैं। अगली विशेषता जिसका जिक्र मैं पूर्व में कर चुका हूं कि आपात स्थितियों में त्वरित निर्णय, त्वरित कार्रवाई होती है, तो उसी के मध्य हम दूसरी बात कर सकते हैं कि इनके कार्यों में हम शीघ्रता पाते हैं। अर्थात अध्यक्षीय प्रणाली में नीतियों के निर्धारण में, उसको कार्यान्वित करने में, उसके परिणाम पाने में जो विलंब संसदीय प्रणाली में देखा जाता है वह यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर सभी चीज़ें बड़ी त्वरित गति से होती हैं, शीघ्रता से होती हैं। दसवीं विशेषता या दसवां गुण अध्यक्षीय प्रणाली का है कि यह प्रणाली जो है बड़े राष्ट्रों के लिए, विशाल राष्ट्रों के लिए अच्छी है। आप देखेंगे अमेरिका विशाल, ब्राज़ील विशाल और कुछ अन्य देश जिनके मैंने नाम लिए, अधिकतर आप पाएंगे कि विशाल देशों में यह प्रणाली बेहतर काम करती है। इसके बहुत से कारण हैं, पर आपको एक कारण याद रखना होगा कि जब इस राजनीतिक प्रणाली का केंद्र एक व्यक्ति है तो विशालता की दूरियां उसे प्रभावित नहीं करती और इसलिए विशाल राष्ट्रों के लिए यह बड़ा उपयुक्त माना जाता है। और अंतिम विशेषता है, अंतिम गुण है कि तानाशाही का भय इस व्यवस्था में कम रहता है, नहीं रहता है।
इस सब के मायने ये नहीं कि अध्यक्षारी, अध्यक्षीय प्रणाली सर्वगुण संपन्न है। यदि ऐसा होता तो पूरे विश्व में सभी देश इसी प्रणाली, शासन प्रणाली को अपनाए रहते। इसके कुछ गुण ऐसे हैं जो एक तरीके से हम कह सकते हैं अवगुण, और इन अवगुणों, इन खामियों के परिणाम स्वरूप, इन दोषों के परिणाम स्वरूप बहुत से देशों ने अध्यक्षीय प्रणाली से दूर हटकर अन्य प्रणाली को, चाहे अर्ध अध्यक्षीय या संसदीय प्रणाली अपनाई है। यदि दोषों की बात करें तो सबसे पहला दोष है कार्यपालिका और व्यवस्थापिका के बीच हम तालमेल का अभाव देखते हैं। कार्यपालिका और व्यवस्थापिका के बीच हम तालमेल का अभाव देखते हैं, यानी सरकार के जो तीन अंग हैं उसमें से दो अंगों के बीच में सामंजस्य उतना अच्छा नहीं बैठ पाता। दूसरा, राष्ट्रपति निरंकुश बन सकता है क्योंकि सारी सत्ता उस पर केंद्रित रहती है, तो निरंकुशता की संभावना ज़्यादा है। तीसरा, चूंकि ये उत्तरदायी नहीं होते इसलिए शासन भी हम कह सकते हैं अनुत्तरदायी होता है। अनुत्तरदायी शासन। चौथा गुण, चौथा बुराई, चौथा दोष, पूरा जो दायित्व है वो एक व्यक्ति पर है। एक व्यक्ति के विचारधारा, एक व्यक्ति की के लाइक्स और डिसलाइक्स, एक व्यक्ति की सोच पूरे देश को प्रभावित करती है। और यदि अमेरिका जैसे देश में ऐसी व्यवस्था है तो वहाँ के राष्ट्रपति की सोच पूरे विश्व को प्रभावित करती है। अर्थात ये बहुत ज़रूरी हो जाता है कि उत्तम श्रेणी का व्यक्ति ही ऐसी प्रणाली में राष्ट्रपति बने, क्योंकि पूरी जिम्मेदारी एक ही व्यक्ति पर है। ये इसकी बहुत बड़ी बुराई है। और अंतिम दोषों की श्रृंखला में अंतिम दोष जो हम पाते हैं इस व्यवस्था में वह है, जनता में राजनीतिक शिक्षा का अभाव रहता है, क्योंकि मतदान और चुनाव प्रचार और ऐसी जो बातें हैं वे जितनी संसदीय प्रणाली में हैं, जितना इस संसदीय प्रणाली में राजनीतिक शिक्षा सामान्य जनता तक पहुंचती है, जो एक चैतन्य नागरिक के नाते आवश्यक है, उतना अध्यक्षीय प्रणाली में ऐसी व्यवस्था नहीं है। तो वहाँ पर हम देखते हैं सामान्यतया कि अध्यक्षीय प्रणाली वाले देशों में राजनीतिक शिक्षा का अभाव रहता है।
इस प्रकार हमने अध्यक्षात्मक प्रणाली के गुण, दोष, अच्छाई, बुराई और ये क्या है इसको समझ लिया। अब हम बढ़ते हैं संसदात्मक प्रणाली या मंत्रिमंडलात्मक सरकार या व्यवस्था आखिर क्या है, जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं पार्लियामेंट्री और कैबिनेट गवर्नमेंट। क्या है पार्लियामेंट्री या कैबिनेट गवर्नमेंट, क्या मायने हैं? संसदीय सरकार के विकास की यदि बात करें तो इसकी शुरुआत संसदीय व्यवस्था आधुनिक रूप में इसका जन्म इंग्लैंड में माना जाता है। इंग्लैंड से इसका विकास देखा जाता है इस व्यवस्था का। 18वीं शताब्दी में इंग्लैंड में ये प्रथा शुरू हुई कि सत्ता में कोई भी व्यक्ति तब तक नहीं रह सकेगा जिस पर संसद का विश्वास न हो। अर्थात प्रधानमंत्री और उसके मंत्रिमंडल, बाकी मंत्री, ये जरूरी है वे जनता का विश्वास अर्जित करके ही संसद में आए हों। तो इस प्रकार विधानमंडल का सदस्य होने की आवश्यकता संसदीय व्यवस्था का एक बहुत महत्वपूर्ण पहलू है, बहुत महत्वपूर्ण अंग है, क्योंकि संसद के सदस्य होना अर्थात जनता का विश्वास होना। और ब्रिटिश काल में, ब्रिटिश संसदीय व्यवस्था में जब विकसित हो रही थी तो इस बात को बारंबार बल दिया गया कि प्रधानमंत्री या मंत्री उन्हीं को बनाया जाए जो जनता का विश्वास अर्जित कर विधानमंडल में आए हों, विधानमंडल के नियंत्रण में हों और नियंत्रण में रहते हुए वे कार्य करते हों और विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी भी हो गए हों। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी होने का अर्थ जनता के प्रति उत्तरदायी होना, क्योंकि विधानमंडल के सदस्य जनता के द्वारा चुने गए हैं और जब तक जनता का विश्वास उनके पास बना हुआ है तब तक वो पदासीन है। भले उसका कार्यकाल निर्धारित कर दिया हो, लेकिन अगले कार्यकाल के लिए उनका विधानमंडल में आना तभी संभव है जब वह जनता का पुनर्विश्वास अर्जित कर चुके हों। इस प्रकार जनता के विश्वास को आधार मानते हुए संसदीय शासन प्रणाली में नेतृत्व की कल्पना की जाती है। इंग्लैंड के बाद ऐसी जो प्रणाली है, वो और विकसित होते हुए और आधुनिक रूप लेते हुए Holland, Canada, Australia, Belgium, France, Japan और फिर भारत आदि जैसी देशों में पहुँचती है और वहाँ इसी प्रणाली को थोड़े बहुत अंतर के साथ अपनाया गया। लेकिन मूल व्याख्या उसकी यही रही कि जो भी देश का नेतृत्व करे, वह विधान मंडल का सदस्य हो, अर्थात जनता का उसने विश्वास अर्जित किया हो। जब तक जनता के विश्वास पर ये खरे उतरते हैं, तब तक वे सत्तासीन रह सकते हैं, अन्यथा सत्ताहीन जनता के द्वारा किए जाएँगे। तो ऐसे में संसदात्मक शासन का अर्थ क्या है? वह प्रणाली जिसमें कार्यपालिका और व्यवस्थापिका दोनों में घनिष्ठ संबंध, अध्यक्षात्मक प्रणाली में दोनों बिल्कुल अलग, दोनों में सामंजस्य की कमी उस प्रणाली की एक एक खामी है। लेकिन संसदीय प्रणाली में इस बात को सुनिश्चित किया गया है कि व्यवस्थापिका और कार्यपालिका के बीच में गहन संबंध हो। व्यवस्थापिका के सदस्य ही कार्यपालिका के मुखिया बन सकते हैं, यही इस बात को स्पष्ट करता है। व्यवस्थापिका और कार्यपालिका के बीच में घनिष्ठ संबंध बहुत महत्वपूर्ण, और कार्यपालिका व्यवस्थापिका के नियंत्रण में कार्य करती है, अर्थात व्यवस्थापिका का स्थान कार्यपालिका से ऊपर है। इस बात को याद रखेंगे कि कार्यपालिका के मायने हैं मंत्रिमंडल से यहाँ, क्योंकि मंत्रिमंडल जो है उसके सदस्य सब व्यवस्थापिका से आते हैं, और चूँकि उनका वजूद, उनका अस्तित्व व्यवस्थापिका के आधार पे है, वे कार्यपालिका के सदस्य बनने पर वो व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होते हैं, व्यवस्थापिका के नियंत्रण में रहते हैं, व्यवस्थापिका के प्रति जिम्मेदार रहते हैं। कार्यपालिका अपने कार्यों के लिए उत्तरदायी ही नहीं होती, बल्कि एक तरीके से उनके सामने नतमस्तक रहती है। कार्यपालिका के सभी सदस्य जो हैं संसद सदस्यों में से ही लिए जाते हैं। यानी ये आवश्यक है कि जो भी मंत्रिपरिषद का सदस्य बने, जो भी मंत्रिपरिषद में लिया जाए, मंत्रिपरिषद से अर्थ है कार्यपालिका का वह भाग जिसे हम राजनीतिक कार्यपालिका कहते हैं, तो जो भी उसमें चुना जाए वह संसद का सदस्य अवश्य हो, अर्थात व्यवस्थापिका का हिस्सा अवश्य हो। और वे उस पद पर तब तक आसीन रहते हैं जब तक कि संसद इनसे संतुष्ट है, अर्थात संसद के प्रति उत्तरदायी हैं। यदि संसद का बहुमत इनमें से किसी सदस्यों के प्रति या इस मंत्रिमंडल के प्रति विश्वास नहीं रखता, अविश्वास रखता है, तो वह सरकार हट जाती है। जैसा मैंने कहा कि मंत्रिमंडल के लिए आवश्यक है कि वो संसद को संतुष्ट रखे, और संतुष्ट रखे से तात्पर्य है कि अपने कार्यों से वह सुनिश्चित करे कि संसद और उन सांसदों के माध्यम से उनकी जनता इन मंत्रिपरिषद के सदस्यों से खुश है, संतुष्ट है। और जब तक ऐसा रहेगा तब तक उस निश्चित काल के लिए मंत्रिपरिषद को कोई खतरा नहीं। वे तब तक आसीन रहेंगे अपनी गद्दी पर, अपने पद पर आसीन रहेंगे जब तक कि संसद संतुष्ट है।